Hello guys, I am Neha and good morning to all of you. Today I am here with a new topic that is appropriate prepositions. ये हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इससे related sentence improvement, common errors and cloze test भी पूछे जाते हैं। सो लेट्स सी। जैसा कि फर्स्ट है हमारा अबाइड बाय। अबाइड बाय का मतलब क्या होता है? मानना। तो अबाइड के बाद में हमेशा क्या आएगा? preposition बाय आएगा। We should abide by their decision, हमें उनके डिसीजन को मानना चाहिए। तो यहाँ पे अबाइड बाय का मतलब क्या होता है? मानना, और बाय इसके बाद हमेशा preposition आएगा। ओके, नेक्स्ट है हमारा एक्यूज्ड ऑफ। एक्यूज्ड ऑफ का मतलब होता है अपराध लगाना या किसी को दोषी ठहराना। You have been accused of murder, तुम्हें मर्डर का अपराध लगाया गया, ठीक है, तुम्हें मर्डर का अपराध लगाया गया है। तो यहाँ पे एक्यूज्ड ऑफ का मतलब क्या हो जाएगा? अपराध लगाना, और एक्यूज्ड के बाद preposition ऑफ आएगा। ओके, नेक्स्ट है हमारा अकस्टम टू। अकस्टम टू का मतलब होता है अभ्यस्त या आदी होना किसी चीज़ का। जैसे I am accustomed to talk to a foreigner, मैं फॉरेनर से बात करने का क्या हूँ? आदी हूँ। तो अकस्टम के बाद में हमेशा क्या आएगा? टू आएगा preposition. ओके, नेक्स्ट है हमारा अवेल ऑफ। अवेल के बाद preposition ऑफ आता है, और अवेल ऑफ का मतलब फ़ायदा उठाना। He availed himself, and avail के बाद हमेशा रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन ही आएगा। इससे रिलेटेड भी एरर पूछा जाता है कि एक सेंटेंस आपको दिया होगा, वहाँ पे अब he availed of the opportunity दिया होगा, वहाँ पे आपसे एरर पूछा जाएगा। तो एरर क्या होगा कि अवेल्ड के बाद में हमेशा क्या आएगा? रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन आएगा जो सब्जेक्ट होगा। ओके, तो he availed himself of the opportunity, उसने फ़ायदा उठाया, उसने फ़ायदा उठाया स्वयं अपॉर्चुनिटी, मतलब उसने अवसर का स्वयं फ़ायदा उठाया। Okay, next believe in. Believe in का मतलब क्या होता है? विश्वास रखना, ठीक है। और बिलीव के बाद preposition हमेशा क्या आता है? इन आता है। तो we should believe in God, हमें ईश्वर पे भरोसा रखना चाहिए या विश्वास रखना चाहिए। नेक्स्ट है हमारा बोस्ट ऑफ। बोस्ट ऑफ का मतलब होता है सेखी मारना या डींगे हाँकना या बड़ी बड़ी बातें करना। He boast of his knowledge, वह अपने ज्ञान, अपने नॉलेज का या अपने ज्ञान का क्या करता है? सेखी मारता है। ओके, बड़ी बड़ी बातें करता है मतलब, है ना। ब्रेक इनटू। ब्रेक इनटू का मतलब होता है सेंध लगाना। जैसे कोई दीवार है उस पे से सुरंग बना करके चोरों ने चोरी की, तो उसे हम क्या बोलते हैं? सेंध लगाना। The thief broke into the house, चोरों ने क्या किया, मतलब चोर ने क्या किया, घर में सेंध लगा दी। नेक्स्ट है हमारा कंप्लाई विथ। कंप्लाई विथ का मतलब होता है पालन करना। कंप्लाई विथ माई इंस्ट्रक्शंस, मेरे इंस्ट्रक्-, मेरे इंस्ट्रक्शंस को क्या करो, पालन करो। ओके, कैपेबल ऑफ, तो कैपेबल के बाद preposition हमेशा क्या आएगा? ऑफ आएगा। और कैपेबल ऑफ का मतलब समर्थ होता है। He is capable of doing such work, वह ऐसे कार्य करने में क्या है? समर्थ है। ओके, नेक्स्ट है हमारा कॉन्ग्रेचुलेट ऑन, तो कॉन्ग्रेचुलेट के बाद में हमेशा preposition ऑन आएगा। ओके, तो he congratulated me on my success. Okay, याद रखेंगे आप, मतलब he congratulated me on my success, मतलब यहाँ पे ऑन माई सक्सेस, सक्सेस के लिए उसको कॉन्ग्रेचुलेट किया जा रहा है, इसलिए ऑन लगा है। जैसे, अ, ही कॉन्ग्रेचुले-, अ, जैसे ऐसे बोलते हैं ना कॉन्ग्रेचुलेट टू यू, जब किसी व्यक्ति को कॉन्ग्रेचुले-, कॉन्ग्रेचुलेट करेंगे तो वहाँ पे टू का यूज़ करेंगे। ओके, तो he congratulated me on my success. Okay, complain against, complain के बाद में हमेशा क्या आता है? अगेंस्ट आता है preposition. तो जब कंप्लेन करेंगे तो उसमें क्या आएगा? preposition अगेंस्ट आएगा। जैसे चार्ज, चार्ज अगेंस्ट होता है, किसी के खिलाफ कोई चार्ज लगाया गया है तो वहाँ पे क्या होगा? चार्ज अगेंस्ट होगा। इसी तरह कंप्लेन अगेंस्ट होता है। The teacher complained against Satish, teacher ने सतीश के खिलाफ क्या की? कंप्लेन दर्ज की। ओके, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? कंप्लेन अगेंस्ट, मतलब कंप्लेन के बाद preposition अगेंस्ट आएगा। नेक्स्ट है हमारा कंडेम टू। कंडेम टू का मतलब क्या होता है? दंड देना। आपने सुना होगा he was condemned to death, उसे मृत्यु की सज़ा दी गई या उसे मृत्यु की सज़ा सुनाई गई। ओके, तो कंडेम के बाद हमेशा टू ही preposition आएगा। नेक्स्ट है हमारा कॉन्ट्रेरी। कॉन्ट्रेरी के बाद क्या आएगा preposition? टू। तो कॉन्ट्रेरी टू ये एकदम क्या है? निश्चित preposition है। तो कॉन्ट्रेरी टू का मतलब क्या होता है? विपरीत। He did contrary to my advice, उसने मेरे सलाह के विरुद्ध या विपरीत किया। Okay, die off. Die off का मतलब क्या होता है? मरना। जब कोई किसी बीमारी से मरता है तो वहाँ पे हम डाई ऑफ का प्रयोग करते हैं। जैसे ही डाइड ऑफ कॉलरा या he died of polio. Okay, तो वहाँ पे हम जब किसी बीमारी से किसी की डेथ होगी तो वहाँ पे हम डाइड ऑफ का यूज़ करते हैं। जैसे he died in a car accident, उसकी कार एक्सीडेंट में मृत्यु हो गई तो यहाँ पे डाइड इन का यूज़ किया गया है। ओके, जब कोई की डेथ किसी एक्सीडेंट से होगी तो वहाँ पे हम डाई इन का यूज़ करेंगे। ओके, नेक्स्ट है हमारा डील इन। डील इन का मतलब होता है कार करना। जब ट्रेड से रिलेटेड कोई कार होता है तो उसे हम क्या बोलते हैं? डील इन बोलते हैं। ओके, डील के बाद हमेशा इन आता है। जैसे he deals in silk goods, वह सिल्क के सामान का क्या करता है? ट्रेड करता है या कार करता है। ओके, लेकिन डील विथ अगर लगा है तो उसका मतलब होता है निपटना या किसी से मतलब व्यवहार करना, बिहेव जिसे बोलेंगे। He deals fairly with his customers, वह अपने कस्टमर्स से अच्छा व्यवहार करता है, फेयरली व्यवहार करता है। ओके, नेक्स्ट है हमारा ex-, exempt from. Exempt from का मतलब होता है राहत देना या छुट्टी देना। तो he was exempted from parade due to his illness, उसके इलनेस के कारण उसे क्या दे दी गई? छुट्टी दे दी गई परेड से। ओके, तो एग्जेम्प्ट फ्रॉम, एग्जेम्प्ट के बाद में हमेशा फ्रॉम आएगा और एग्जेम्प्ट फ्रॉम का मतलब होता है राहत देना या छुट्टी देना।
नेक्स्ट है हमारा एनवियस ऑफ। एनवियस ऑफ का मतलब क्या होता है? ईर्ष्यालु। किसी से ईर्ष्या करना मतलब वही ईर्ष्यालु कहलाता है। तो she was envious of Ram, वह क्या है? इनवी, राम से क्या है? जलती है या राम की ईर्ष्यालु है, वो ईर्ष्यालु थी, सॉरी। ओके, नेक्स्ट हो जाएगा फैमिलियर विथ। फैमिलियर के बाद हमेशा विद आएगा, तो फैमिलियर विथ का मतलब क्या होता है? परिचित। He is not familiar with me, वह मुझसे परिचित नहीं है। नेक्स्ट है हमारा फीड ऑन। फीड ऑन का मतलब क्या होता है? खा कर जीवित रहना। तो फीड ऑन का मतलब क्या होगा? खा कर जीवित रहना। ही फीड्स ऑन राइस, वह चावल खाकर जीवित रहता है। जैसे the cow feeds on grass, गाय घास खाकर जीवित रहती है। नेक्स्ट है हमारा फ्री फ्रॉम। फ्री फ्रॉम का मतलब क्या होता है? से मुक्त, मतलब nobody is free from evils, कोई भी बुराई से मुक्त नहीं है। जैसे our country is free from corruption, हमारा देश भ्रष्टाचार से मुक्त है, बट रियल में नहीं है। Okay, it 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 is a sentence just, nobody is free from evils जैसे है। ओके, तो फ्री के बाद हमेशा preposition क्या आएगा? फ्रॉम आएगा। तो फ्री फ्रॉम का मतलब से मुक्त होता है। इंसिस्ट ऑन, इंसिस्ट ऑन मतलब आग्रह करना। ओके, तो इसका क्या होगा? इंसिस्ट के बाद हमेशा ऑन आएगा। तो I insist on going there, मैं उससे आग्रह करता हूँ ऑन गोइंग देयर, वहाँ जाने के लिए। Okay, I infi sorry inferior to, inferior to का मतलब क्या होता है? घटिया। और इन्फीरियर एक कंपैरेटिव डिग्री है, बट इसके बाद देन नहीं आता, हमेशा टू आता है। इससे रिलेटेड एरर काफ़ी पूछा जाता है। जैसे इन्फीरियर हो गया, सुपीरियर हो गया, सीनियर हो गया, जूनियर हो गया, एक्सटीरियर हो गया, इन सब के बाद में टू आएगा। अगर आपको एग्जाम में कोई ऐसा सेंटेंस मिलता है तो he is senior than me ऐसे दिया होगा, तो वहाँ पे देन नहीं, वहाँ पे क्या आएगा? टू आएगा। तो inferior, superior, exterior, junior, senior, इनके जस्ट बाद टू आता है, ये आप याद रखेंगे। Your table is inferior to mine, आपकी जो टेबल है वो मेरी टेबल से क्या है? घटिया है या बेकार है। ओके, नेक्स्ट है हमारा नॉक एट। नॉक एट का मतलब क्या होता है? खटखटाना। और नॉक के बाद preposition हमेशा एट आता है। तो who is knocking at the door, दरवाज़ा कौन खटखटा रहा है। नेक्स्ट है प्रिवेंट फ्रॉम। प्रिवेंट के बाद हमेशा क्या आएगा? फ्रॉम आएगा, ठीक है। तो प्रिवेंट फ्रॉम का मतलब होता है रोकना। तो my friend prevented me from going there, मेरे फ्रेंड ने मुझे वहाँ जाने से क्या किया? रोका। Okay, so thank you for watching guys. अगर आपको ये क्लास अच्छी लगी है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करना ना भूलें। और इसका सेकेंड पार्ट हम जल्द ही करने वाले हैं। और अगर आप कुछ भी पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Okay, and bye bye, take care guys.